नमस्कार, प्रस्तुत है मुख्य समाचार। केंद्र ने देश में कोविड वैक्सीन की कमी की खबरों का खंडन किया। राज्यों से शीत भंडार श्रृंखला में वैक्सीन की उपलब्धता की समीक्षा और आपूर्ति की उचित व्यवस्था करने का आग्रह किया। सरकार देश में टीकाकरण अभियान का दायरा बढ़ाने के लिए विदेशी वैक्सीन के आपातकालीन उपयोग की अनुमति देने की प्रक्रिया में तेज़ी ला रही है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने कहा है कि राज्य में वायरस की श्रृंखला को तोड़ने के लिए आज रात आठ बजे से पंद्रह दिन के कड़े प्रतिबंध लगाए जाएँगे। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज कोविड महामारी पर राज्यपालों और उपराज्यपालों से बातचीत करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रायसीना संवाद के छठे सम्मेलन का शुभारंभ किया। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव के पाँचवें चरण का प्रचार तेज हुआ। आईपीएल क्रिकेट मैच में चेन्नई में मुंबई इंडियंस ने कोलकाता नाइट राइडर्स को 10 रन से हराकर पहली जीत दर्ज की। आज चेन्नई में ही सनराइजर्स हैदराबाद का सामना रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से होगा। समाचार समाप्त हुए।